इस वीडियो में हम मिरातुल उरूस से एक इकतबास की पढ़ाई करेंगे। मिरातुल उरूस एक नावल है और उसके एक इकतबास यानी एक हिस्से की हम इस वीडियो में पढ़ाई करेंगे। इस नावल को डिप्टी नज़ीर अहमद ने लिखा है। अकबरी के शौहर ने कह रखा था कि किसी अजनबी औरत को घर में मत आने देना। इन दिनों एक कुटनी यानी चालाक औरत आई हुई है जो कई घरों को लूट चुकी है, लेकिन मिजाजदार अकबरी का लक़ब मिजाजदार शिद्दत से यानी बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ थी। इसकी आदत थी हर एक से जल्द मिल जाना। एक दिन वही कुटनी हज्जन यानी हाजी औरत का भेस बनाकर यानी शक्ल बनाकर गली में आई। ये हज्जन मकार यानी धोखेबाज बेवकूफ़ औरतों को फुसलाने के लिए, अपनी बातों में लाने के लिए तरह तरह के तबर्रुकात, तबर्रुकात कहते हैं बरकत वाली चीज़ों को, और सदा किस्म की यानी बहुत ज़्यादा किस्म की चीज़ें अपने साथ रखा करती थी। तस्बीह, खाक शिफा, खाक शिफा होती है शिफा के लिए एक मिट्टी, तो ये तबर्रुक होते हैं जो लोग बरकत के लिए ले लेते हैं। जमजमिया, जमजमिया होती हैं आब जमजम का बर्तन वगैरह, इस तरह की चीज़ें वो हज्जन अपने पास रखा करती थी। गली में आकर जो उसने अपनी दुकान खोली, बहुत सी लड़कियां जमा हो गईं। मिजाजदार ने भी सुना। जुल्फन पड़ोसन की लड़की से कहा, पड़ोसन की लड़की का नाम है जुल्फन, हज्जन को यहाँ बुला लाना, हम भी तबर्रुकात की ज़ियारत करेंगे यानी देखेंगे। जुल्फन गई और हज्जन को बुला लाई। मिजाजदार ने बहुत खातिरदारी से यानी बहुत इज्जत के साथ हज्जन को अपने पास बिठाया। माफ़ कीजिएगा, यहाँ लिखा है हज्जन को पास बिठाया और सब चीज़ें देखी, वो चीज़ें पसंद की, चीज़ों को देखा और उन्हें पसंद भी किया। हज्जन ने बातों बातों में ताड़ लिया यानी ये अंदाज़ा लगा लिया ये औरत ढब पर जल्द चढ़ जाएगी।
ढब पर जल्द चढ़ जाना, ढब का मतलब होता है तरीका, और जब हम कहते हैं ढक, ढब पर जल्द चढ़ जाएगी, यानी मैं जो तरीका अपना रही हूँ, तरीका इख्तियार कर रही हूँ, उसमें वो फ़ौरन मेरी बातों में आ जाएगी और और वो ही करेगी जो मैं उसे कहूँगी। तो हज्जन ने इस चीज़ का अंदाज़ा लगा लिया था कि वो औरत जो है वो मेरी बातों में जल्दी से आ जाएगी। उसने ख़रीदी हुई चीज़ें हवाले की और फिरोज़े की एक अंगूठी तबर्रुक के तौर पर अपने पास से मुफ्त दी। मिजाजदार रीझ गई। मिजाजदार को ये सब कुछ बहुत पसंद आया। इसके बाद हज्जन ने समंदर का हाल, क्योंकि वो जो कुटनी है उसने हज्जन का एक रूप इख्तियार किया हुआ था, शक्ल बनाई हुई थी, तो उसने बताया कि जब मैं हज करने के लिए गई तो वहाँ किस तरह के हालात थे, समंदर का सफ़र जब मैंने किया, अरब की कैफियत, जब मैं सऊदी अरब पहुँची तो वहाँ पे मुझे कैसा महसूस हुआ, कैसी कैफियत थी मेरी और वहाँ के कैसे हालात थे। और दिल से जोड़कर, यानी अपने पास से दो चार बातें ऐसी की, कुछ और बातें ऐसी की अपने पास से भी, कुछ तो सही सही बातें थी और कुछ उसने अपने पास से भी बातें लगाई और ऐसी की दो चार बातें कि मिजाजदार ने कमाल शौक से सुना, यानी बहुत शौक से उन बातों को सुना और उसकी तरफ ख़ास इल्तफ़ात किया, यानी तवज्जो की। एक पहर कामिल हज्जन बैठी रही। पहर का मतलब होता है दोपहर का एक हिस्सा और कामिल मुकम्मल को कहते हैं, यानी वो पूरी दोपहर हज्जन वहाँ मिजाजदार के पास बैठी रही। रुखसत होने लगी तो मिजाजदार ने बहुत मिन्नत की, यानी दरख्वास्त की, अच्छी बी हज्जन, अब कब तक आओगी? हज्जन ने कहा, इंशाअल्लाह ताला दूसरे तीसरे दिन तुमको देख जाया करूँगी, यानी तुम्हारे पास मैं दो तीन दिन में चक्कर लगा लूँगी। अगले दिन हज्जन फिर आ मौजूद हुई। पहले तो उसने कहा था ना कि मैं दो तीन दिन के बाद आऊँगी, लेकिन अगले दिन वो फिर आ गई और एक रेशमी अजार बंद लेती आई। अजार बंद कहते हैं जिसे शलवार में डाला जाता है। मिजाजदार दूर से हज्जन को आते देखकर खुश हो गई और पूछा, ये अजार बंद कैसा है? हज्जन ने कहा, बिकाऊ है, यानी बिकने वाला है, तुम इसे खरीद सकती हो। मिजाजदार ने पूछा, कितने का है?
हज्जन ने कहा, चार आने का। एक रुपए का चौथा हिस्सा जिसे चार आना कहते थे। ये पुराने ज़माने में रुपए के भी उसमें हिस्से होते थे, चार आने, आठ आने, इस तरह से। तो ये चार आने का हज्जन ने बताया कि वो जो अजार बंद है वो चार आने का है। मोहल्ले में एक बेगम रहती हैं, अब गरीब हो गई हैं। असबाब बेच बेच कर, यानी अपने घर का सामान बेच बेच कर गुजारा करती हैं। मैं उनकी अक्सर चीज़ें बेच ला दिया करती हूँ, यानी मैं उनकी बहुत सी चीज़ें बेच कर उनको पैसे ला देती हूँ। मिजाजदार इतना सस्ता अजार बंद देख कर लूट हो गई, यानी बहुत ज़्यादा वो खुश हो गई। फ़ौरन पैसे निकाल हज्जन के हाथ में दिए और बहुत गिड़गिड़ा कर, यानी दरख्वास्त वाले अंदाज में कहा, हज्जन से कहा, अच्छी भी जो चीज़ें बिकाऊ हुआ करे पहले मुझको दिखा दिया करो। हज्जन ने कहा, बहुत अच्छा, पहले तुम और पीछे और। हज्जन ने भी उसको कहा कि ठीक है भाई, मैं तुम्हें पहले वो चीज़ें सबसे पहले तुम्हें दिखाऊंगी, उसके बाद मैं किसी और को वो दिखाऊंगी जो भी बिकने के लिए मेरे पास आएंगी। दो चार दिन बाद झूठे मोतियों की एक जोड़ी लाई। इस जुमले को दोबारा पढ़ते हैं। दो चार दिन बाद झूठे मोतियों की, यानी छोटे छोटे मोती, झूठा छोटे से है, छोटे छोटे झूठे झूठे मोतियों की एक जोड़ी लाई और कहा, लो बी, खुद बेगम की नथ के मोती हैं। नथ कहते हैं जो नाक में डाला जाता है, ऐसा जेवर जो नाक में डाला जाए उसे नथ कहते हैं। नहीं मालूम हजार की जोड़ी है या पाँच सौ की, पाँच सौ यानी पाँच सौ की। पन्ना मिल जौहरी, यानी जेवर को जो परखने वाला जौहरी है उसकी दुकान पर मैंने दिखाई थी, लट्टू हो गया, वो फिदा हो गया। दो सौ रुपये मेरे पल्ले बांधे देता था, यानी मुझे वो दो सौ रुपये दे रहा था। मैं बेगम से पचास रुपये पर लाई हूँ, तुम ले लो, फिर ऐसा माल ना मिलेगा। मिजाजदार ने कहा, पचास रुपए नकद तो मेरे पास नहीं है। नकद यानी अभी पूरे पचास रुपए तो मेरे पास नहीं है। हज्जन ने कहा, क्या हुआ बेटी? पहुंच माफ़ कीजिएगा, क्या हुआ बेटी, पहुंचियाँ बेच कर ले लो। पहुंचियाँ एक तरह का जेवर है जो हाथों में पहना जाता है, चूड़ी से ज़रा बड़ा होता है और उसके साथ घुंघरू लगे होते हैं। नहीं तुम जानो आज ये मोती बिक जाएंगे। अगर तुमने ये ना लिए, नहीं तुम जानो, तुमने अगर ये ना लिए तो आज ये मोती बिक जाएंगे। हज्जन ने इस ढब से कहा, यानी इस तरीके से कहा कि मिजाजदार फौरन जेवर का संदूकचा उठा लाई। संदूक की छोटी जो किस्म होती है, छोटा संदूक, उसको संदूकचा कहते हैं, और पहुंचियां निकाल कर हवाले कर दी। हज्जन ने मिजाजदार का जेवर देख कर कहा, ए है कैसी बेएहतियाती से मूली गाजर की तरह डाल कर रखा है, यानी कैसे तुमने सारी चीज़ों को इकट्ठा ही एक जगह पे रखा हुआ है। दुगदुगी में डोरा डलवाओ। दुगदुगी एक ऐसा जेवर होता है जो गले में पहना जाता है, जिसे हम चोकर भी कहते हैं। तो उसमें उसके डोरा नहीं था या वो रस्सी नहीं थी जिससे पीछे गले में वो बांधा जाता है। तो हज्जन ने कहा कि इसमें डोरा तो डलवाओ, डोर तो डलवाओ जिससे तुम इसको पहन सको। बाली, पत्ते, मगर मुर्कियाँ और बाजूबंद, ये तमाम जेवर की किस्में होती हैं। मैले चिकट हो गए हैं, यानी बहुत ज़्यादा मैले कुचैले गंदे हो गए हैं। मैल सोने को खाए जाता है, सोना जो है वो मैल की वजह से बहुत ज़्यादा वो ख़राब हो रहा है। इनको उजलवाओ, यानी इनको धुलवाओ, साफ करवाओ, पॉलिश करवाओ ताकि ये पहनने के काबिल हो सकें। मिजाजदार ने कहा, कौन डोरे डलवाए और कौन उजलवा कर लाए? उनसे कहती हूँ तो वो कहते हैं मुझे फुर्सत नहीं, यानी मेरे पास वक्त नहीं। यहाँ वो अपने शौहर की बात कर रही हैं कि जब मैं उसके उनको कहती हूँ कि मेरा ये काम करवा दीजिए तो वो कहते हैं मेरे पास तो वक्त ही नहीं है। हज्जन ने कहा, उई बेटी, ये कौन सा बड़ा काम है, लो मोती रहने दो, मैं अभी डोर डलवा ला दूँ। मैं अभी जाती हूँ और इसमें डोर डलवा के लाती हूँ, और जो जेवर मैला है निकाल ला दो, मैं अभी उजलवा दूँ। मिजाजदार ने सब जेवर हवाले किए। हज्जन ने कहा, जुल्फन को भी साथ कर दो, वो सुनार के पास बैठी रहेगी। मैं पटवे से, यानी ऐस माहिर को कहते हैं, ऐसा माहिर जो जेवर में डोर या वो धागा डालता है, तो मैं पटवे से डोरे डलवाऊंगी। मिजाजदार ने कहा, अच्छा। ये कहकर जुल्फन को आवाज़ दी।
आई तो हज्जन ने कहा, लड़की ज़रा मेरे साथ चल, सुनार की दुकान पर बैठी रही हो। बैठी रही हो यानी वहाँ पे तू सुनार के पास बैठी रहना और वो जेवर को उजलवा उजलवाने के लिए साथ लेकर जा रही थी जुल्फन को। आगे का हिस्सा हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। आपने इस वीडियो को दोबारा देखना है और साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश करनी है।